हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel Target Teacher Job. मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job में। दोस्तों, आज हम बीएड प्रथम वर्ष चतुर्थ प्रश्न पत्र शैक्षिक प्रशासन एवं प्रबंधन के विषय में पढ़ेंगे और ये है आपका लेक्चर नंबर 25। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन। निर्णयन का अर्थ एवं परिभाषा बताते हुए निर्णयन प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। निर्णय लेने के अवधारणा की व्याख्या कीजिए। निर्णय लेने की प्रक्रिया में सम्मिलित चरणों की विवेचना कीजिए। दोस्तों, ये आपके डी डी यूनिवर्सिटी 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब हम देखते हैं उत्तर। निर्णयन, निर्णय करना, डिसीजन मेकिंग। विभिन्न प्रकार के उपलब्ध विकल्पों में से किसी एक का वास्तविक रूप से चयन करते हुए निष्कर्ष पर पहुंचने का अर्थ ही निर्णयन या निर्णय करना है। तो दोस्तों, किसी भी टॉपिक पर या किसी भी क्षेत्र में अलग-अलग जहाँ पर विकल्प हों वहाँ पर किसी एक विकल्प को चुनना ही निर्णय कहलाता है। अधिगम की दृष्टि से निर्णय लेने की कौशल की बालकों के लिए महत्वपूर्ण भूमिका होती है। निर्णयन के महत्व के संबंध में ग्रिफिथ ने लिखा है कि प्रशासन का मुख्य कार्य संभवतः प्रभावशाली ढंग से निर्णय प्रक्रिया का विकास और उसे नियमित करना है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें, ग्रिफिथ्स महोदय ने लिखा है कि प्रशासन का जो मुख्य कार्य है वो संभवतः प्रभावशाली ढंग से निर्णय प्रक्रिया का विकास और उसे नियमित करना है। आगे हम देखते हैं, सामान्य रूप से निर्णय एक प्रकार का निश्चय है जो किसी शैक्षिक समस्या के समाधान हेतु किया जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें तो शैक्षिक समस्या के समाधान हेतु जो सामान्य रूप से जो निश्चय किया जाता है वही निर्णय कहलाता है। कुछ लोग इसे वैकल्पिक कार्य की विधियों का मूल्यांकन तथा चुनाव की विधि के रूप में भी परिभाषित करते हैं। निर्णय लेने का अर्थ किसी राय पर क्रिया करने की रूपरेखा तैयार करना अथवा मस्तिष्क में किसी कार्य को करने की योजना तैयार करना। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें निर्णय लेने का अर्थ अलग-अलग लोगों के विचारों के माध्यम से हम देखेंगे कि कुछ लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि किसी राय पर क्रिया करने की जो रूपरेखा तैयार करना अथवा मस्तिष्क में किसी कार्य को करने की जो योजना तैयार की जाती है उसी को निर्णय कहते हैं। प्रायः निर्णय तभी लिए जाते हैं जब समस्या हो और जिसके कारण कार्य करने में बाधा उत्पन्न हो रही हो। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें समस्या के समाधान के लिए भी निर्णय लेना आवश्यक होता है और बिना समस्या को समझे ना तो कोई निर्णय लिया जा सकता है और ना ही कोई समाधान प्रस्तुत किया जा सकता है। आगे हम देखते हैं हॉज और जॉनसन के अनुसार अनेक उपलब्ध विकल्पों में से एक क्रियापथ का चयन ही निर्णयन है।
तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें हॉज और जॉनसन ने क्या कहा कि अनेक उपलब्ध विकल्प में से किसी एक पथ का चयन ही निर्णय है। और हर्बर्ट ए साइमन के अनुसार है, निर्णयन के तीन चरण होते हैं, निर्णय लेने के अवसरों की खोज करना और संभावित विकल्पों का पता लगाना और विकल्पों में से किसी एक का चयन करना। तो यहाँ पर इन्होंने तीन चरण बताए हैं। पहला तो अवसर की खोज करना निर्णय लेने के लिए, और दूसरा उसमें संभावित विकल्पों का पता लगाना और विकल्पों में से किसी एक का चयन करना। इस तरह से इन्होंने तीन चरण बताए। अब हम देखते हैं वेबस्टर शब्दकोश के अनुसार निर्णयन किसी व्यक्ति के मस्तिष्क में एक विचार या कार्य करने के क्रम को निश्चित करने की प्रक्रिया है। और हम आगे देखते हैं ग्रिफिथ्स के अनुसार निर्णयन वर्तमान की परिस्थितियों में उपलब्ध विकल्पों के आधार पर भावी घटनाक्रम का रूप है। एल के ओड के अनुसार है, सामान्यतः किसी शैक्षिक या प्रशासनिक समस्या के समाधान के लिए किए गए निश्चय को निर्णयन कहा जाता है। तो यहाँ पर एल के ओड का क्या कथन है कि किसी भी शैक्षिक प्रशासनिक समस्या के समाधान के लिए जो निर्णय लिया जाता है, निश्चय किया जाता है, उसे ही निर्णयन कहा जाता है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट पेज पे निर्णयन की प्रक्रिया। निर्णयन प्रक्रिया से आशा उद्देश्य की प्राप्ति के लिए चिंतन के बाद निश्चित कदमों को उठाने के लिए चुनाव की विधि है। इस प्रक्रिया में सही समस्या का आकलन हो, समस्या समाधान के लिए विकल्पों के बारे में चिंतन हो और निश्चित विकल्पों में से सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प के चुनाव का निर्णय निर्णयन प्रक्रिया कही जा सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखिए किसी भी निश्चित किसी भी निश्चित प्रक्रिया के उद्देश्य के लिए जो भी कदम उठाए जाते हैं उन कदमों में सबसे पहले समस्या का आकलन होता है, उसके बाद समस्या के समाधान के लिए विकल्पों का चुनाव होता है, उसके बाद उसमें से सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प जो होता है उसका चुनाव किया जाता है और इस चुनाव को ही निर्णय की प्रक्रिया कही जाती है। समाज में प्रत्येक शैक्षिक संस्था के अपने निर्णय अपने निर्णय के लेने के लिए नियम, शर्त और आदर्श होते हैं। निर्णय की प्रक्रिया में इन सभी का ध्यान रखा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें समाज के हर एक क्षेत्र में अपनी कुछ शर्तें होती हैं, कुछ आदर्श होते हैं और उन्हीं आदर्शों को ध्यान में रखकर ही निर्णय लिए जाते हैं। हर्बर्ट साइमन ने निर्णय से पूर्व निम्नलिखित बातों पर ध्यान देने पर बल दिया है। नंबर वन है संगठन के उद्देश्यों की ओर ध्यान देना। नंबर दो है समस्या से संबंधित तथ्यों एवं सूचनाओं को एकत्र करना।
तो दोस्तों, यहाँ पर इन्होंने कहा कि संगठन के जो भी उद्देश्य हैं उसका ध्यान रखना और दूसरे नंबर पर समस्या से संबंधित तथ्यों को, सूचनाओं को एकत्र करना है। और तीसरे नंबर पर इन्होंने कहा कि समस्या से संबंधित समाधान के लिए अन्य व्यक्तियों से सुझाव लेने हैं। और चौथे नंबर पर यहाँ प्राप्त सूचनाओं और आंकड़ों का विश्लेषण कर समस्या समाधान का संभावित विकल्प तैयार करना और प्रत्येक समस्या के समाधान के संभावित विकल्प का मूल्यांकन भी करना है और सबसे उपयुक्त विकल्प का समाधान के लिए चुनाव। ब्रिजेज ने निर्णयन प्रक्रिया को निम्नलिखित पदों में विभाजित किया है। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने देखा छह पद इनके अनुसार थे, हर्बर्ट साइमन के अनुसार। अब हम देखते हैं ब्रिजेज के अनुसार, इसमें इन्होंने निम्नलिखित पदों में विभाजित किया। इन्होंने समस्या का परिभाषीकरण किया पहले पे, और दूसरे में समस्या समाधान के लिए संभावित विकल्प का चुनाव किया, तीसरे में तर्क संगत विकल्प के संभावित परिणामों पर विचार किया और चौथे में निर्णय के सर्वोत्तम विकल्प का चुनाव किया। हर्बर्ट और ब्रिजेज के निर्णय प्रक्रिया का यह मॉडल सुझाव मात्र है। हरिसन ने निर्णय प्रक्रिया में निम्नलिखित बातों पर बल दिया। तो निर्णय प्रक्रिया में हरिसन ने भी अपने कुछ बातें रखी हैं। नंबर समस्या या उद्देश्य का निर्धारण, नंबर दो पे है विकल्पों का विचार करना, और नंबर थ्री पे विकल्पों का आपस में तुलना और श्रेष्ठ विकल्प का विचार करना। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखिए पहले इन्होंने क्या किया, समस्या और का उद्देश्य निर्धारित किया, उसके बाद विकल्पों पर विचार किया, फिर विकल्पों का आपस में तुलना में श्रेष्ठ विकल्प का विचार किया और नंबर फोर पर सबसे उपयुक्त विकल्प का चुनाव किया और नंबर फाइव पर निर्णय को पूरा करना, नंबर सिक्स पर निर्णय को क्रियान्वित कर क्रियान्वित का अनुवरण करना। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें, ये देखिए नीचे डायग्राम बने हुए हैं कि उद्देश्य निर्धारित करना और नीचे अनुकरण और केंद्रीकरण और इसी तरह से विकल्पों की खोज करना और विकल्पों का मूल्यांकन और तुलना करना। यहाँ पर देखिए निर्णय को पूरा करना और विकल्पों में विकल्पों में से चुनाव करना, ये सब निर्णय निर्णय लेने की एक प्रक्रिया के माध्यम से दर्शाया गया कि किस तरह से हम डायग्राम के माध्यम से निर्णय की प्रक्रिया को समझें। प्रोफेसर एल के ओड और जे पी वर्मा तथा माथुर ने अपनी पुस्तक शैक्षिक प्रशासन में स्कूलों की परिस्थिति में निर्णय प्रक्रिया के लिए दो मॉडल प्रस्तुत किए थे। इन्होंने 260 विद्यालयों के सर्वेक्षण के आधार पर 80 प्रतिशत निर्णय राजस्थान के माध्यमिक स्कूलों में व्यक्तिगत स्तर पर स्वयं विवेक से लिए गए, जबकि 20 प्रतिशत निर्णय स्टाफ के सहयोग से लिए गए। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें जेपी वर्मा तथा माथुर ने अपनी पुस्तक और प्रोफेसर एल के ओड, इन सारे लोगों ने मिलकर अपनी पुस्तक शैक्षिक प्रशासन में स्कूलों की परिस्थिति में निर्णय प्रक्रिया के दो मॉडल प्रस्तुत किए, जिसमें से 260 विद्यालयों के सर्वेक्षण के आधार पर देखा गया कि 80 प्रतिशत निर्णय राजस्थान के माध्यमिक स्कूलों में व्यक्तिगत स्तर पर स्वयं विवेक के लिए लिए गए, जबकि 20 प्रतिशत निर्णय स्टाफ के सहयोग से लिए गए। एल के ओड और जेपी वर्मा ने निर्णय से संबंधित दो मॉडल प्रस्तुत किए, व्यक्तिगत, व्यक्तिक निर्णय प्रक्रिया मॉडल और सामूहिक निर्णय प्रक्रिया मॉडल। तो व्यक्तिगत निर्णय प्रक्रिया मॉडल में हम देखते हैं उद्देश्य, आवश्यकता, लक्ष्य तथा मूल्यों का अनुमान, सूचना एकत्रित करना नंबर दूसरे में रखा, समस्या का परिभाषीकरण करना, तीस विकल्पों पर विचार करना, विकल्पों तथा बाधाओं की पहचान करना, और नंबर सिक्स पर है विकल्पों तथा बाधाओं का मूल्यांकन करना, और नंबर सेवन पर है निर्णय लेना, नंबर एट पर निर्णय का मूल्यांकन करना। तो इस तरह से हमने देखा कि इसमें आठ चरण थे व्यक्तिगत निर्णय प्रक्रिया मॉडल के। अब हम देखते हैं व्यवहार। इन सभी पदों का संक्षेप में वर्णन निम्नलिखित है। उद्देश्य, लक्ष्य तथा समस्या के बारे में पता लगाना। इसके अनुसार प्रत्येक कुशल प्रशासक के लिए आवश्यक है कि जैसे ही कोई समस्या उत्पन्न हो उसका पता लगाकर समाधान के लिए आवश्यक कदम उठाना प्रारंभ कर देना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें किसी भी समस्या के समाधान के लिए उसमें जो भी समस्याएँ आ रही हैं उसके समाधान के लिए जो भी निर्णय लेना है उसमें उसके जो उद्देश्य हैं, लक्ष्य हैं और उसके उद्देश्य और लक्ष्य को पूरा करने के लिए जो भी आवश्यक चीज़ें हैं तो उन सब चीज़ों का समाधान करते हुए निर्णय लेना चाहिए। नंबर टू है सूचनाएँ एकत्रित करना। इसके अंतर्गत समस्या समाधान के लिए समस्या संबंधी सूचनाएँ एकत्र कर लेनी चाहिए। सूचनाएँ जितनी ही सही होंगी और पर्याप्त मात्रा में होंगी, निर्णय उतना ही सही और अच्छा होगा। अब हम देखते हैं नंबर थ्री, समस्या का परिभाषीकरण करना। समस्या किस प्रकार की है, उसकी गुरुता कितनी है आदि की परिभाषा करना भी निर्णय लेने की दृष्टि से उपयुक्त है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें किसी भी समस्या के बारे में डिटेल से जानना, उसके बाद उसके बारे में निर्णय लेना एक उपयुक्त दृष्टिकोण होगा। नंबर फोर हम देखें विकल्पों पर विचार करना। इसके अंतर्गत समस्या के समाधान के लिए विकल्पों पर विचार करना चाहिए। इसके लिए समस्या से संबंधित पर्यावरण का ज्ञान आवश्यक है। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें जो भी समस्याएँ होती हैं वो कहीं ना कहीं पर्यावरण से प्रभावित होती हैं, तो उसके लिए इन सारी समस्याओं का जो भी समाधान है उसके लिए आवश्यक ज्ञान होना ही चाहिए। नंबर फाइव पर हम देखें विकल्पों तथा बाधाओं की पहचान करना। समस्या समाधान के लिए निर्णय लेने से पूर्व अनेक विकल्पों और बाधाओं की पहचान करना अत्यंत आवश्यक है। यही विकल्प सही निर्णय के लिए आधार बनते हैं।
अब हम देखते हैं नंबर सिक्स पर विकल्पों तथा बाधाओं का मूल्यांकन करना। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें, इसके अंतर्गत विकल्पों पर विचार करना चाहिए और उनमें जो विकल्प सर्वाधिक उपयुक्त लगे उसी के संबंध में निर्णय लेना चाहिए। तो दोस्तों जितने भी विकल्प हैं समस्या समाधान के, उन सभी विकल्पों में जो सबसे उपयुक्त विकल्प हो उसी पर निर्णय लेना चाहिए। और नंबर सेवन है निर्णय लेना। विकल्प जितना ही उपयुक्त एवं तर्क सम्मत होता है, निर्णय उतना ही सफल होता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें निर्णय लेने की बात, तो जो विकल्प सबसे सटीक और उपयुक्त हो, उस तर्कसंगत हो, तो उसी तर्कसम्मत के आधार पर ही निर्णय लेना चाहिए जिससे कि निर्णय सफल हो। तो यहाँ पर हम देखें नंबर सेवन तक, अब नंबर सेवन तक हम देख चुके हैं। अब हम देखते हैं नंबर एट, निर्णय का मूल्यांकन करना। दोस्तों ये हम जो पढ़ रहे हैं ये व्यक्तिगत निर्णय प्रक्रिया मॉडल के अंतर्गत पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने आठ पद देखे हैं, जिसमें आठवां हम देख रहे हैं निर्णय का मूल्यांकन करना। इसके अंतर्गत निर्णयकर्ता को अपने द्वारा लिए गए निर्णय का मूल्यांकन करते रहना चाहिए, क्योंकि मूल्यांकन से ही यह ज्ञात होता है कि निर्णय कहाँ तक सफल हुआ। तो दोस्तों ये सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है। जब भी कोई निर्णय समस्या के समाधान के लिए लिया जाता है तो उसमें मूल्यांकन पर विचार विमर्श होने के साथ साथ ध्यान देने से भी जो आपने निर्णय लिया वो कहाँ तक सफल है उसके ऊपर मूल्यांकन करने के बाद ही ये पता चलता है। अब हम देखते हैं, इसमें हमने देखा था एल के ओड और जे पी वर्मा ने निर्णयन से संबंधित दो मॉडल प्रस्तुत किए थे, जिसमें पहला था व्यक्तिगत निर्णय प्रक्रिया मॉडल और दूसरा था सामूहिक निर्णय प्रक्रिया मॉडल। तो इसमें हम व्यक्तिगत निर्णय प्रक्रिया मॉडल के अंतर्गत आठ पद देखा, जिसमें निर्णय या मूल्यांकन करना लास्ट था। अब हम देखते हैं सामूहिक निर्णय प्रक्रिया मॉडल। तो दोस्तों यहाँ पर देखें, सामूहिक निर्णय प्रक्रिया मॉडल में ये देखिए डायग्राम बना हुआ है। यहाँ पर हम नीचे देखते हैं, सामूहिक निर्णय प्रक्रिया मॉडल व्यक्तिगत निर्णय प्रक्रिया मॉडल से भिन्न है। इसमें व्यक्तिगत रूप से निर्णय लेते समय निर्णय लेने वालों को ही सभी प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखें, सामूहिक निर्णय प्रक्रिया मॉडल में समूह के सारे सदस्य जे भी, जो भी निर्णय प्रक्रिया में शामिल रहते हैं उन सबको प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है। प्रधानाध्यापक समस्या की अनुभूति होते ही समस्या के परिभाषीकरण से लेकर पर्यावरण के अध्ययन, समस्या के समाधान के लिए विकल्पों के संबंध में चिंतन और विकल्पों का मूल्यांकन, विकल्पों में सर्वाधिक उपयुक्त विचारों के बारे में निर्णय एवं उसकी क्रियान्वित करने तक के सभी कदम स्टाफ के सहयोग से करने होते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें सामूहिक निर्णय प्रक्रिया मॉडल में जो प्रधानाध्यापक होते हैं, उन जो सारे स्टाफ होते हैं, वो मिल करके स्टेप बाय स्टेप सारे जो भी कदम है निर्णय लेने से संबंधित वो साथ में ही करते हैं और एक दूसरे के सहयोग से करते हैं। इस प्रक्रिया का दोष यह है कि व्यक्तिगत निर्णय की अपेक्षा स्टाफ के साथ निर्णय लेने में कठिनाई होती है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें जो सामूहिक निर्णय प्रक्रिया मॉडल होता है उसमें कहीं ना कहीं विचारों में मतभेद देखने को मिल सकता है। मुख्यतः अध्यापन में बिना व्यवधान के स्टाफ के सहयोग से निर्णय लेने की कठिनाई होती है। इस प्रकार का निर्णय विद्यालय समय के बाद ही संभव होता है। इसमें तमाम तरह की कठिनाइयाँ उत्पन्न होती हैं और निर्णय की प्रक्रिया में समय अधिक लगता है। तो दोस्तों, यहाँ पर लोगों के अधिक होने से और लोगों में विचारों का एक तरह से मिलना भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। कभी-कभी विचारों का ना मिलना भी समय अधिक लेता है और साथ ही कठिनाइयाँ भी अधिक आती हैं। तो दोस्तों, इस तरह से हमने देखा कि जो निर्णय संबंधित दो मॉडल प्रस्तुत किए गए एल के ओड और जे पी वर्मा के द्वारा, जिसमें हमने देखा था वैयक्तिक निर्णय प्रक्रिया मॉडल और सामूहिक निर्णय प्रक्रिया मॉडल। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को प्रेस भी कर लीजिएगा। और इसी तरह से हम आपके लिए रोज़ नई नई वीडियोज़ लाते रहते हैं और हम आपके लिए टेलीग्राम चैनल पर बीएड क्लासेस के नाम से भी वीडियोज रखते हैं और साथ ही हम आपके डिस्क्रिप्शन में इस सारे वीडियोज़ की लिंक दे रखे हैं, जितने भी आपके चारों कंपलसरी पेपर हैं। आप अपनी मेहनत इसी तरह से जारी रखिए, हम आपके लिए हमेशा इसी तरह का सहयोग करते रहेंगे। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. अपना ध्यान रखिए। जय हिंद।